प्रेज द लॉर्ड. आप सबको यीशु मसीह के नाम से प्यार भरा जय मसीह की। Everything my Jesus YouTube channel में आप सभी को स्वागत करता हूं। तो मेरे प्यारे दोस्तों, आप सब कैसे हैं? मैं आशा रखता हूं कि आप सब प्रभु में आनंदित और आशीषित होंगे। तो मेरे प्यारे दोस्तों, आज मैं फिर से आपके बीच में आया हूं परमेश्वर की इच्छा से, प्रभु की दया से, और मैं आप सबके बीच में प्रभु का वचन लेकर के आया हूं, जो आज का विषय है, दीन जन ने पुकारा और परमेश्वर ने सुन लिया। जी हाँ मेरे प्रिय दोस्तों, दीन जन का मतलब होता है जिसका कोई सहारा नहीं, अपने आप को समझते हैं कि मुझे कोई मददगार नहीं है, मैं किसके पास जाऊं, मेरे पास कोई अनुभव नहीं है, मेरे पास कोई धन दौलत भी नहीं है, मेरे पास बुद्धि नहीं है, तो वो परमेश्वर को पुकारते हैं और परमेश्वर है जो सुनने वाला परमेश्वर पिता सुनते हैं। तो आज हम परमेश्वर के वचन से देखेंगे कि हम सब कैसे है जो परमेश्वर पिता को जब पुकारते हैं मन में दीन हो करके और अपने आप को नम्र कर करके, तब परमेश्वर पिता सुनते हैं। और हम गवाही भी देखेंगे मेरे प्यारे दोस्तों, जो सच में प्रभु सुनता भी है, हमारे जीवन में चमत्कार भी करता है। तो ऐसे हम प्रभु के लोगों को, प्रभु के दासी के हम गवाही को भी सुनेंगे, जिससे हम आप सब है जे प्रभु की ओर विश्वास में और आगे बढ़ सकते हैं और प्रभु हम सबको और ढेर सारे आशीष देंगे। तो मेरे प्यारे दोस्तों, आगे को देर न करते हुए हम है जे वचन को देखते हैं। तो आज का वचन मैंने लिया है भजन संहिता चौंतीस अध्याय का आठ पद। उसमें वचन कहता है, परख कर देखो कि यहोवा कैसा भला है, क्या ही धन्य है वह पुरुष जो उसकी शरण लेता है। हालेलुया। जी हाँ मेरे प्यारे भाई बहनों, मेरे प्यारे दोस्तों, यहाँ पे बाइबल का वचन कहता है, परमेश्वर का वचन कहता है, परख कर देखो कि यहोवा कैसा भला है। हम आपको अपने आप से प्रभु को जांचें और परख के देखें कि सच में आपको जीवन में प्रभु कार्य करते हैं या नहीं है, क्योंकि ये परमेश्वर का वचन कहता है कि परख कर देखो कि यहोवा कैसा भला है, क्या ही धन्य है वह पुरुष जो उसकी शरण लेते हैं। और धन्य वो पुरुष है, धन्य वो मनुष्य है जो परमेश्वर पिता के शरण को लेते हैं। हम अगला वचन को देखते हैं मेरे प्यारे दोस्तों, और वो वचन मैंने लिया है भजन संहिता चौंतीस अध्याय के चार पदों को, और उसमें कहता है, मैं यहोवा के पास गया तब उसने मेरी सुन ली और पूरी रीति से निर्भय किया। जी हाँ मेरे प्रिय दोस्तों, यहाँ पे भजन को जो लिखने वाला है परमेश्वर का भक्त दाऊद कहते हैं कि मैं यहोवा के पास गया और उसने मेरी सुन ली। जी हाँ मेरे प्रिय दोस्तों, आज हम सब भी जब पिता परमेश्वर के पास जाते हैं, मन में दीन होकर के उनके पास अपने आप को समर्पण का जीवन लेकर के अपने आप को उन पर भरोसा रख कर के जाते हैं, तो हम आपकी बातों को सुनता है। और ऐसा हम आज गवाही एक देखेंगे जो एक बहन को है जो परमेश्वर ने उनकी बातों को, आवाज़ों को सुना और उनके जीवन में परमेश्वर पिता ने काम किया। उनके जीवन में परमेश्वर पिता ने उस कष्टों से, उस दुखों से निकाला। उस गवाही को आज हम सब सुनेंगे, उस सत्य गवाही को, जैसे हम आप समझ सकते हैं कि आज भी हम सबके बीच में प्रभु यीशु मसीह चमत्कार कर रहे हैं, प्रभु यीशु मसीह हम सब के बीच में चंगाई दे रहे हैं। तो मेरे प्रिय दोस्तों, मैं अगला वचन को लिया हूँ और वो भजन संहिता छः पद में कहता है कि इस दीन जन ने पुकारा तब यहोवा ने सुन लिया और उसको उसके सब कष्टों से छुड़ा लिया। हालेलुया। जी मेरे प्यारे दोस्तों, यहाँ वचन कहता है कि जब दीन जन ने पुकारा तब यहोवा ने सुन लिया। जब हम आप मन में दीन हो जाते हैं, हम आपको लगता है कि नहीं प्रभु हमें कहीं कोई शरण नहीं मिलना है, कहीं हमें जो कोई, हम जानते हैं प्रभु कि हम कहीं भी जाएंगे तो हमको इसे कष्टों से छुटकारा नहीं मिल सकता है, हमें है जे चंगाई नहीं मिल सकता है, हमारे जीवन का उद्धार नहीं मिल सकता है। और जब हम कहते हैं कि प्रभु मैं तेरे शरण में आया हूँ, आपको जो करना है जी कीजिए, तब वो है जे प्रभु सुनते भी हैं और उस कष्टों से छुड़ाने के लिए भी कहते हैं। जैसा कि मैंने पहले ही बोला कि मैं आज एक बहन की गवाही को आपके पेश बीच में पेश करूंगा। तो मेरे प्यारे दोस्तों, उस बहन की गवाही को आप सुने और सुन करके अपने आप को प्रभु की ओर समर्पण करें, अपने आप को भरोसा प्रभु की ओर ले जाएं।
कराइए वो कराइए, कुछ सुनवाई नहीं। घर खुटैला पर लड़का के देखैला पर हम फिर दस हजार रुपया पाँच हजार भी गए उन्हें, फिर जाके बाहर में काम करने गया, फिर परेशान थे। ग्यारह बजे रात में रवि फोन किया, मम्मी फिर हमरा वैसी हो रहे। हम के अब डॉक्टर के बैठ के बात छोड़, अब संजय मामा हो, संजय मामा से बात कर, ओकर बाद कुछ हो होते। संजय भी हम फोन करें, कहा कि दीदी हम प्रार्थना करते हैं बाबू ठीक हो जाएगा। जहिया से फिर हम आगे मुँहे परमेश्वर के वचन में रहते कि ये बाबू ठीक है, अब आप भी सब सही सलामत है। ओकर बाद में छोटका लड़का भी परेशान रहा, घर में मत तोड़ फोड़ यू करे लगा। आज प्रभु के देन से महिमा से आप दोनों सही सलामत से है। प्रभु जी के जय मसीह।
तो मैं आशा करता हूँ कि आप इस वचन से और बहन के गवाही से अपने जीवन को आप है जे सामर्थ्यवान परमेश्वर के वचन से सामर्थ्यवान को पाएंगे। प्रभु आपको ढेर सारे आशीष करेंगे और आपको आगे है जे बढ़ने में मदद मिलेगा। तो मेरे प्यारे दोस्तों, हम आपको बहुत बहुत धन्यवाद करते हैं कि आप है जो इस पूरे वीडियो को देखा और अंत तक देखा, इसके लिए आपको धन्यवाद करते हैं। हम आशा करते हैं कि प्रभु आपको जीवन में आशीष दे दिए और प्रभु है इस वचन के द्वारा आपको जीवन में है जो बातचीत करेंगे। तो हम बहुत बहुत धन्यवाद करते हैं आप सबको। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक आप सबको जय मसीह की। God bless you.